सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि फेसबुक पर स्टोरी में आप मनपसंद सॉन्ग कैसे लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी फेसबुक पर स्टोरी डालते हैं तो उसका सही प्रोसेस क्या है, किस तरह से आपको स्टोरी डालना चाहिए जिससे कि आप 24 घंटे में लाखों में व्यूज़ आएँ और काफ़ी ज़्यादा लाइक्स आएँ। तो दोस्तों आज की वीडियो में आप जानेंगे कि फेसबुक पर स्टोरी डालने का सही तरीका क्या है। इसलिए दोस्तों आप लोग इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिए। सो Helo friends, नमस्कार, मैं हूं हिमांशु और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel with himanshu knowledge में। तो चलिए शुरू करते हैं।
All the choices you made, did you make them again, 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 again?
तो दोस्तों जैसा कि मैंने पहले बताया कि फेसबुक पर आप सभी रोज़ स्टोरी ज़रूर डालते होंगे, लेकिन फ्रेंड्स फेसबुक पर स्टोरी डालने का सही तरीका क्या है जिससे कि आपके पास 24 आवर्स में जो है मिलियंस में या लाखों में व्यूज़ आएँ और आपको काफ़ी ज़्यादा लाइक्स मिले। इसलिए दोस्तों आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखिए। आज हम बताएंगे कि फेसबुक पर आप किसी भी फ़ोटो पर अपना मनपसंद सॉन्ग कैसे लगा सकते हैं, इफेक्ट कैसे लगा सकते हैं और फेसबुक पर स्टोरी पोस्ट करने का सही तरीका क्या है। तो चलिए दोस्तों बिना आपका टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, सबसे पहले आप इस बटन को प्रेस करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अगर फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आए वीडियो देख रहे हैं तो इस लाल बटन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए। फिर गाइस आपको नीचे कमेंट बॉक्स में चले जाना और कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है। आपको लिख देना है nice video, awesome, very good या वेरी नाइस। आपको इस तरह से लिख के सेंड कर देना है। आप जैसे ही इतना कुछ कर लेते हैं फिर फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक शेयर का बटन दिखाई दे रहा है, तो इसे आप लोग अपने फ्रेंड्स के साथ जो है फेसबुक व्हाट्सएप पर शेयर ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों मैं अपना फेसबुक सबसे पहले ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर गाइज आप देख सकते हैं मैंने अपना फेसबुक ओपन कर लिया है और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्रिएट ए स्टोरी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, text, music, boom earning, selfie, poll, mood. लेकिन गाइज यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है। सबसे पहले आपको अपनी वो फ़ोटो सेलेक्ट कर लेनी है आप जिस फ़ोटो को अपलोड करना चाहते हैं। सो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट कर ली है और ये वो फ़ोटो है जो कि हमारी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कोई सॉन्ग अगर डालना है तो आप सॉन्ग कैसे डालेंगे, तो सबसे पहला तरीका है कि आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टिकर्स आपको ऊपर में ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको सिंपली इस स्टिकर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही स्टिकर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आपका अगर लोकेशन देना चाहें तो लोकेशन दे सकते हैं, टाइम दे सकते हैं, जिफी दे सकते हैं और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं। लेकिन यहाँ पर हमें म्यूजिक डालना है चूँकि, तो हमें आप म्यूजिक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स आप जैसे ही म्यूजिक वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आप देखेंगे यहाँ पर आपको बहुत सारी म्यूजिक देखने को मिल जाएंगी।
तो यहाँ पर आप कोई भी सॉन्ग जो है सेलेक्ट कर सकते हैं, आप जिस भी तरह की स्टोरी पोस्ट करना चाहते हैं। तो जैसे यहाँ पर मुझे सॉन्ग कोई सेलेक्ट करना है तो अब यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हैं अगर आपको वो पर्टिकुलर सॉन्ग नहीं मिलता है। तो चलिए मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने जो सॉन्ग सर्च किया था वो आ चुका है और अब मैं इस सॉन्ग को सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अब आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस तरह का। तो यहाँ से आप गाने का जितना पार्ट यूज करना चाहते हैं उस पार्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद ऊपर आपको डन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो यहाँ से आपको डन कर देना है। आप जैसे ही डन करेंगे तो यहाँ पर आपको इस सॉन्ग को ऐसे ऊपर लगा देना है। फिर फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पर कुछ लिखना चाहते हैं टाइटल में तो आप कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं इस तरह के ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, ए लिखा हुआ है। तो सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और आप जो भी लिखना चाहते हैं यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया है। अब यहाँ से अगर आप कोई कलर चेंज करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे कलर चेंज करने के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो आप अपना फेवरेट कलर भी यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर बैक चले आना है। आप जैसे बैक चले आएंगे तो अब बात आती है यहाँ पर इफेक्ट्स कैसे लगाएँ। जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपनी स्टोरी को बिल्कुल प्रोफेशनली पोस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर इफेक्ट्स आपको ज़रूर लगाने आने चाहिए। तो फ्रेंड्स इफेक्ट्स लगाने के लिए यहाँ पर आपको एक एरो जैसा ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको बहुत सारे इफेक्ट्स देखने को मिल जाएंगे। तो आपको जो भी इफेक्ट्स पसंद आता है आप उस इफेक्ट को लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक इफेक्ट्स यहाँ पर लगा दिया है। और उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे शेयर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिंपली आपको शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने लिख के आएगा अप्लाइंग इफेक्ट्स और यहाँ पर आपकी स्टोरी जो है वो पोस्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी स्टोरी पोस्ट हो रही है और फिर आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से स्टोरी फेसबुक पर आप पोस्ट कर सकते हैं, किसी भी फ़ोटो पर अपना फेवरेट म्यूजिक डालकर और बहुत सारे के इफेक्ट्स लगाकर, जिससे कि आपको बहुत ज़्यादा व्यूज़ मिलते हैं। तो I hope friends आपको वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट में बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye.